Hello everyone, welcome to Bankopedia. तो 100 क्वेश्चन का हमारा Seating Arrangement का सीरीज चल रहा है और आज है क्वेश्चन नंबर 8। तो आज हम देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 8। हमेशा हम अलग तरीके के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और ये क्वेश्चन भी हमारा डिफरेंट है। तो यहाँ पर क्वेश्चन चलिए हम डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। देयर आर 15 पर्सन, 15 पर्सन दे दिए हमको, ठीक है। ये नाम देखने की जरूरत नहीं है। Are sitting in a 3 parallel row, तीन पैरेलल रो में बैठे हैं, containing 5 seats each but not in same order, और हर एक रो में 5 सीट है। 3 rows are one, row 1, row 2 and row 3। Row 1 immediate north है रो 2 के और रो 3 इमीडिएट साउथ है रो 2 के, मतलब रो 2 के ऊपर नॉर्थ मतलब ऊपर, ठीक है, रो 1 होगा और रो 2 के इमीडिएट साउथ मतलब नीचे रो 3 होगा, कुछ इस तरीके से। क्लियर? 5 लोग बैठे हैं तो इस रो में भी 5 लोग बैठे हैं और सबके सब यहाँ पर लिखा है ऑल आर फेसिंग नॉर्थ, तो ऑल आर फेसिंग नॉर्थ, तो इसमें भी 5 बैठे हैं, इसमें भी 5 बैठे हैं, कुछ इस तरीके से, और इसमें भी 5 लोग बैठे हैं। क्लियर? चलिए अब देखिए एक चीज हमेशा याद रखना, हर एक क्वेश्चन जो है ना वो सॉल्यूशन में पुट करके नहीं बनाया जाता। कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हिंट से क्वेश्चन सॉल्व होता है और ये क्वेश्चन उसी तरीके से है। अगर आप हिंट बनाना अच्छे से अगर आपको आता है, हिंट कनेक्ट करना सीख गए, तो आपसे क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा, ज्यादा परेशानी नहीं होगा आपको। क्लियर? बिना सॉल्यूशन में पुट किए भी क्वेश्चंस हम बना सकते हैं। चलिए अब यहां पर देखते हैं question. D sits second to the left of G. D जो है जी के सेकंड लेफ्ट में। अब देखिए डी जो है वो कौन से रो में है, 1 2 3 नहीं पता है ना, तो हम क्या करेंगे, ये सब का हिंट बनाते हुए चलेंगे। हिंट बनाना काफी इंपॉर्टेंट है। डी जो है जी के सेकंड लेफ्ट में। अब देखिए कोई भी पर्सन नॉर्थ देख रहा है तो ये पर्सन इसका लेफ्ट और ये प्लेस जो है इसका राइट हो जाएगा, तो ये इधर लेफ्ट राइट है और इधर लेफ्ट है। अपने आप को ही देख लो यार, जो है आप अपने आप को हमेशा नॉर्थ फेसिंग माना करो, जो आपका लेफ्ट है वही इसके लिए लेफ्ट, जो आपका राइट है वही इसके लिए भी, जो भी पर्सन नॉर्थ देख रहा है। क्लियर? डी जो है वो जी के सेकंड लेफ्ट में बैठा है, तो जी को पहले हम बैठा देते हैं। जी को मैं पहले बैठा दिया, जी के second left, first left second left, यहां पर कौन आएगा, डी आ जाएगा। चलिए आगे क्या लिखा है, one who faces G sit second to the right of F. जो जी को फेस किया है, इसका ये मतलब हुआ कि जो जी को फेस किया मतलब जी के नीचे वो वाला पर्सन आएगा, तभी मैं बोलूंगा उसको फेस किया है। अगर जी के ऊपर वो पर्सन आ गया तो वो जी को फेस नहीं करेगा। इसी के, इसका मतलब ये हुआ कि वो पर्सन जी को फेस किया है और सबके सब नॉर्थ देख रहे हैं, तो जी के नीचे आएगा वो पर्सन, ठीक है। तो जी को जो फेस किया है वो सेकंड राइट में बैठा है एफ के, मतलब जी को जो जी को जो फेस किया होगा वो पर्सन यहां पर बैठेगा जी के जस्ट नीचे, ठीक है। और ये सेकंड, ये जो पर्सन है वो सेकंड राइट है एफ के, तो एफ इसके सेकंड लेफ्ट में हो जाएगा, फर्स्ट लेफ्ट सेकंड लेफ्ट, यहां पर क्या आ जाएगा एफ। तो एफ के सेकंड लेफ्ट में वो पर्सन, एफ के सेकंड राइट में वो पर्सन जो जी को फेस किया है, या फिर मैं बोल सकता हूँ जो पर्सन जी को फेस किया उसके सेकंड लेफ्ट में एफ, बात एक ही है। चलिए आगे क्या लिखा है, A sits four to the left of H, A जो है एच के फोर्थ लेफ्ट में बैठा है। अब ए और एच इस, इस हिंट में तो मैं पुट नहीं कर पाऊंगा, इसलिए मैं सेकंड हिंट बना लेता हूं। मैंने लिखा ए जो है वो एच के फोर्थ लेफ्ट में होगा, तो एच ले लिया, एच के फोर्थ लेफ्ट वन टू थ्री फोर, यहां पर कौन होगा, ए। अब देखिए टोटल हर एक रो में पांच लोग हैं, मतलब ए और एच जो है इस रो में जो भी रो में बैठेगा उसका एंड में एक एंड में ए होगा और एक एंड में एच होगा, मतलब लेफ्ट एंड में ए होगा और राइट एंड में एच होगा, ठीक है। वो हो सकता है डी और जी के साथ हो, हो सकता है एफ के साथ हो, या हो सकता है वो अलग कोई थर्ड यहाँ पर रो में बैठा हो, कुछ अलग रो में, ठीक है। अब ये डी और जी और एफ का ये मतलब हो गया कि एफ जो है, ठीक है, वो फर्स्ट रो में नहीं आ सकता, ये वाला फर्स्ट रो में नहीं आ सकता, ठीक है, और ये जो है ये थर्ड रो में नहीं आएंगे, क्लियर, क्योंकि डी और जी जो है ऊपर है, तो एफ फर्स्ट में नहीं आएगा, डी और जी यहाँ पर थर्ड में नहीं आएंगे, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे क्या लिखा है देख लेते हैं। तो आगे लिखा है यहाँ पर the one who is exactly between A and H sits in front of W, जो ए और एच के बीच में है, मतलब ए और एच के एग्जैक्ट बीच में ये पर्सन होगा, क्योंकि ए और एच के बीच में तीन लोग बैठे हैं, तो ये एग्जैक्ट बीच में होगा। और ये जो एग्जैक्ट बीच में है ये इस पर्सन को कौन फेस किया है, डब्ल्यू, मतलब डब्ल्यू इस पर्सन के इमीडिएट नीचे होगा, क्लियर। इसका ये मतलब हुआ कि इधर दो लोग होंगे डब्ल्यू के और इधर दो लोग होंगे, मतलब राइट में दो लोग, लेफ्ट में दो लोग, पांच लोग हैं, क्लियर, कुछ इस तरीके से। आगे क्या लिखा है देखिए, neither D nor G sits at any of the extreme end of the row. D और जी जो है वो एंड में नहीं बैठे, इसका ये मतलब हुआ कि ये फर्स्ट हिंट जो है डी और जी, तो जी एंड में नहीं बैठा मतलब जी के राइट में एक पर्सन होगा, और डी एंड में नहीं बैठा मतलब डी के लेफ्ट में एक पर्सन होगा, मतलब पांच लोग यहाँ हो गए, तो नीचे भी इसी तरीके से एक इधर होगा और एक इधर होगा, तो पांच लोग इधर भी बैठ जाएंगे, क्लियर। चलिए आगे क्या लिखा है देखिए, F and W are in different rows, मतलब एफ डब्ल्यू के रो में नहीं होगा, मतलब डब्ल्यू जो है वो एफ के रो में नहीं होगा, तो यहाँ पर मैंने क्रॉस कर लिया और लिख लिया डब्ल्यू, डब्ल्यू इस रो में नहीं होगा जिसमें एफ है। आगे क्या लिखा है देखिए, M sit second to the left of J, J के सेकंड लेफ्ट में एम है, अब वो कौन से रो में है ये नहीं पता, इसलिए हम अलग से बना लेते हैं कि एम जो है जे के सेकंड लेफ्ट में है, तो ये J first left second left, यहां पर कौन आएगा, एम, ठीक है। फिर लिखा है, क्या लिखा है, M does not sit any of the extreme end of the row, मतलब एम एंड में नहीं बैठा, मतलब एम के इधर कोई ना कोई एक पर्सन तो होगा ही होगा, एम एंड में नहीं बैठेगा, क्लियर। आप हिंट को अपने तरीके से बना सकते हैं, बट आपको समझ में आना चाहिए, आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि आपको किसी और पर्सन को एक्सप्लेन नहीं करना है, आपको हिंट खुद के लिए सॉल्व करना है। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है या एग्जामिनर के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि आपका आंसर सही निकलना चाहिए, आप कैसे भी सॉल्व करें उससे मतलब नहीं। चलिए next, B sits third to the left of C, B C के थर्ड लेफ्ट में बैठा है, ठीक है भाई, इसको मैं फोर्थ हिंट बना लिया कि बी जो है वो सी के थर्ड लेफ्ट में बैठा है, तो ये लिया C first left second left third left, यहां पर क्या आ जाएगा बी।
आगे क्या लिखा है, M and F are not immediate neighbours. M और एफ इमीडिएट नेबर नहीं है। अब देखिए ये है एम, थर्ड हिंट है मेरे पास एम, ठीक है, जे के सेकंड लेफ्ट में एम है। इस केस की बात करूं अगर एफ यहां पर है, मतलब एम यहां पर नहीं आ सकता, एम यहां पर नहीं आ सकता, ठीक है। अब देखो अगर मैं जे को यहां रख दूं, इस रो में जे को मान लो यहां पर जे है, तो एम को तो मुझे यहीं रखना पड़ेगा, एम को यहां पर रखना पड़ेगा। अगर जे यहां है तो एम यहां आ जाएगा, तो एफ का नेबर नहीं है। अगर जे यहां रख दूंगा तो एम यहां पर नहीं आ पाएगा क्योंकि एफ है, और अगर जे यहां रख दूंगा तो एम को यहां रखना पड़ेगा। इसका ये मतलब हुआ कि इस रो में जिसमें एफ है इसमें ना ही जे आ पाएगा ना ही एम आ पाएगा, तो डब्ल्यू, जे और एम इस रो में नहीं आएंगे। क्लियर? होप सो ये चीज आपको क्लियर हुआ हो, क्योंकि इस रो में जे और एम आएंगे तो एम जो है वो एफ का नेबर हो जाएगा, बट एफ का नेबर नहीं। और इस लाइन का मतलब ही यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि जे और एम जो है वो यहाँ पर जो एफ जो है उस वाले रो में नहीं आएगा। चलिए आगे क्या लिखा है, E sits second to the left of I, I के सेकंड लेफ्ट में ई है, ठीक है। इसको अभी कनेक्ट नहीं कर पाऊंगा तो इसको भी मैं हिंट बना लेता हूं कि आई के second left, first left, second left में कौन है, ई। चलिए आगे क्या लिखा है देखिए, K sits second to the left of W, K जो है वो डब्ल्यू के सेकंड लेफ्ट है। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन मिल गया हमको क्योंकि डब्ल्यू ऑलरेडी पुट है, तो जहां डब्ल्यू है वहीं पर के को बैठा दे। तो देखिए ये डब्ल्यू, डब्ल्यू के second left, first left, second left, यहां पर क्या आ जाएगा, के आ जाएगा। क्लियर। फिर क्या लिखा है देखिए, W does not faces N, W किसको फेस नहीं किया है, एन को। इसका मतलब ये हुआ कि डब्ल्यू के जस्ट ऊपर एन नहीं आएगा, मतलब ये वाले जो प्लेस है ना यहां पर एन नहीं आएगा, यहां पर क्रॉस करके मैं लिख दिया एन, यहां पर नहीं आएगा, जहां पर डब्ल्यू उसके सामने एन नहीं आएगा, नीचे एन आ सकता है, ठीक है। आगे क्या लिखा है देखिए, F and A are in different rows, F और ए अलग अलग रो में है। अब यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यहीं से क्वेश्चन बनना स्टार्ट होगा, बस आपको ऐसे ही लाइन का वेट करना होता है, क्वेश्चन आराम से बनेगा। एक लाइन तो आपको जहां से मिलता है, मैंने हर क्वेश्चन में कहा है कि एक ऐसा लाइन मिलता है आपको पूरे स्टेटमेंट में, पूरे पैराग्राफ में, जहां से क्वेश्चन बनना स्टार्ट होता है, बस उसी लाइन का आपको वेट करना होता है। तो एफ और ए जो है डिफरेंट रो में है, इसका ये मतलब हुआ कि एफ के साथ ए भी नहीं आएगा। अब ध्यान से समझिए इस चीज को, एफ के साथ ए नहीं आएगा तो देखिए ए यहां पर नहीं आएगा, ठीक है, और ए जो है वो डब्ल्यू के ऊपर है, इसका ये मतलब हुआ कि ए जो है वो यहां पर भी नहीं आएगा, जहां पर डी और जी है यहां पर भी ए नहीं आएगा, क्योंकि अगर ए को यहां रख दूंगा तो के और डब्ल्यू को एफ वाले में रखना पड़ेगा, बट मुझे पता है डब्ल्यू यहां पर भी नहीं आएगा। तो इसका यही मतलब हुआ कि ए और एच जो है वो डी और जी के ऊपर होंगे, क्योंकि टोटल हमारे पास कितने रो हैं, तीन रो हैं। इसका मतलब हुआ कि ऊपर में ए और एच आएगा, तो यहां पर एक दो तीन चार पांच, तो ए यहां पर होगा और यहां पर हो जाएगा एच। क्लियर, ये ए और ये एच, के और डब्ल्यू यहां पर नीचे आ जाएगा इसके, तो के को यहां पर रख दूंगा और डब्ल्यू जो है वो डी और जी के बीच में आ जाएगा, ये डब्ल्यू इस इस यहाँ पर जो हमारा हिंट है इसको यहाँ पर हम कनेक्ट कर दिए। क्लियर? अच्छा, ए और एच को मैंने ऊपर क्यों रखा, नीचे क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि ए और एच को मैं नीचे रख ही नहीं सकता, थर्ड क्योंकि हो जाएगा, क्योंकि डी और एफ का तो दो रो हो गया, ए और एच को मैं नीचे नहीं रख सकता, यहाँ पर नीचे मैं थर्ड रो नहीं बना सकता, क्योंकि ए और एच को थर्ड रो बना दूंगा तो मुझे पता है के और डब्ल्यू उसके नीचे है, ठीक है, तो चार रो तो है नहीं मेरे पास, इसीलिए ए और एच जो है वो ऊपर होगा, और ए और एच जो है उस यहां पर नहीं आ सकता, तो ए और एच यहां भी नहीं आ सकता, क्योंकि अगर मैं सेकेंड रो में ए और एच को रख दूं तो यहां पर के और डब्ल्यू को मुझे थर्ड रो में रखना पड़ेगा, ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए ए और एच ऊपर आएगा। ए और एच को रख दिए, उसके रिस्पेक्ट में के और डब्ल्यू को हम रख दिए, ठीक है। आगे क्या लिखा है देखिए, H and A are not immediate neighbours of G and D. H और ए जो है, एच और ए जो है वो इमीडिएट नेबर नहीं है जी और डी का। इसका ये मतलब हुआ कि ए और एच जो है वो इस रो में नहीं आएगा, यही बताया जा रहा है। इस लाइन का जरूरत भी नहीं है हमको, हमने पुट कर लिया क्योंकि ए और एच तो ऊपर वाले रो में आया, ठीक है। चलिए अब जो भी यहाँ पर हमारे पास हिंट है उसको यहाँ पर हम कनेक्ट करते हैं। जैसे एम और जे को यहाँ पर रखूं, ठीक है, एम और जे को मुझे पता है एम यहाँ पर नहीं आएगा, नीचे एम और जे नीचे थर्ड रो में नहीं आएंगे। अच्छा इस, इसको यहाँ पर मैं रो वन टू थ्री में रख देता हूँ। देखिए यहाँ पर रो वन में ए और एच यहाँ पर रख दिया, ठीक है। अच्छा यहाँ पर के डी डब्ल्यू जी यहाँ पर आ गया, ठीक है, और थर्ड रो में यहाँ पर क्या है, एफ है। अब देखिए जे और एम जो है वो यहाँ पर थर्ड रो में नहीं आ सकते, जे और एम थर्ड रो में नहीं आ सकते, और मुझे पता है कि जे और एम जो है वो सेकंड रो में भी नहीं आ पाए क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी चार लोग बैठ चुके हैं। तो जे और एम के लिए एक ही जगह है, यहाँ पर जे आएगा और यहाँ पर एम आएगा, क्लियर। और जे और एम को मैं कहीं नहीं रख पाऊंगा, यहीं पर जे रहेगा, तो सेकंड राइट में, सेकंड लेफ्ट में कौन हो जाएगा, एम। यहाँ पर जे रख दूंगा तो सेकंड लेफ्ट में क्या आ गया, ए, इसलिए जे यहाँ पर और एम यहाँ पर, ठीक है। थर्ड हिंट मेरा कंप्लीट हो गया। फोर्थ की बात करते हैं तो देखिए बी जो है वो सी के थर्ड लेफ्ट में है, बी सी के थर्ड लेफ्ट में है। देखिए फर्स्ट रो में बी और सी नहीं आ सकते, दो लोग के लिए जगह ही नहीं है। सेकंड रो में भी दो लोग के लिए जगह नहीं है, मतलब थर्ड रो में बी और सी आएंगे। और सी जो है, सी के थर्ड लेफ्ट में बी है, तो अगर मैं सी को यहां रख दूं तो इसका थर्ड लेफ्ट में एफ आ गया, इसका यही मतलब हुआ कि सी यहीं आएगा और इसका थर्ड लेफ्ट मतलब यहां पर आ जाएगा बी, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो सी के लिए भी एक ही जगह हो गया, ठीक है। अब आते हैं ई और आई पे, ठीक। ई और आई के लिए भी दो प्लेस चाहिए मुझे, तो रो वन और रो टू में तो जगह नहीं है ई और आई के लिए, तो आई के सेकंड लेफ्ट में ई है तो आई यहाँ आएगा और यहाँ पर आ जाएगा ई। देखिए बहुत आसानी से हम यहाँ पर जो भी हिंट बनाया उसको यहाँ पर पुटअप कर पा रहे हैं, कनेक्ट कर पा रहे हैं, और ये बहुत आसान हो जाता है ऐसे क्वेश्चंस जब आप सॉल्व करते हो, जब हिंट से आप ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करते हो बहुत आसानी से ऐसे क्वेश्चंस बनने लगते हैं, ठीक है। और एक यहाँ पर हमारा हिंट था कि डब्ल्यू के ऊपर एन नहीं आएगा, तो डब्ल्यू के ऊपर एन यहाँ पर नहीं आएगा, एन यहाँ नहीं आएगा तो एन यहाँ पर आ जाएगा, क्लियर। और बचा क्या है यहाँ पर, तो देखिए सिर्फ यहाँ पर बचा है ओ, तो ओ जो है वो एम और जे के बीच में आ जाएगा। तो ये row one, row two, row three, यहाँ पर हमारा सॉल्यूशन जो है वो कंप्लीट हो गया। बहुत आसानी से ऐसे क्वेश्चंस हम सॉल्व कर सकते हैं जब आप एक एक लाइन बहुत थ्रूली बहुत अच्छे से पढ़ेंगे और हिंट अगर आपका प्रॉपर है तो क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चले अब यहाँ पर हमारे पास पांच क्वेश्चंस हो गए जिसका हमको आंसर देना है। पहला क्वेश्चन है who among the following sits in same row. Same row में कौन बैठा है? F H K A M J. चलिए चेक कर लेते हैं। एफ एच सेम रो में है क्या? नहीं है, ठीक है। के ए सेम रो में है क्या? तो के ए भी सेम रो में नहीं है। एम जे की बात करें तो एम जे सेम रो में है क्या? तो यहाँ पर है एम और यहाँ पर है जे, बिल्कुल एम जे जो है वो सेम रो में है, ठीक है, रो वन। तो यहाँ पर मेरा ऑप्शन क्या जाएगा इसमें? तो वो जाएगा option C. Who among the following sits extreme end of the row? End में कौन बैठा है? देखिए A D B G H C K I, ठीक है, तो ए डी नहीं है। अच्छा के आई की बात करो, देखिए जो फोर्थ मेरा था तो के आई मुझे दिख रहा है यहाँ पर फोर्थ में, फोर्थ में मेरा था ऑप्शन डी में के आई, और ये जो के आई है ना मुझे दिख रहा है ये रो टू में के है और आई जो है वो रो थ्री में है। इसका ये मतलब हुआ कि ये जो है एंड में बैठा है, मतलब ऑप्शन जाएगा डी। नेक्स्ट है who sits second to the second to the left of third to the right of the one who B faces, जिसको बी फेस किया है। बी किसको फेस किया सबसे पहले ये देखते हैं। बी फेस किया है के को, बी किसको फेस किया है? के को। तो के की बात हो रही है यहाँ पर, ध्यान से ना, के की बात हो रही है। अब क्वेश्चन क्या बोला है, जो के है हु बी फेसेस, ठीक है, इसका मतलब आप हमेशा जब भी ऐसे क्वेश्चंस आएंगे पीछे से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर बी किसको फेस किया? के को। अब यहाँ पर क्या लिखा है, third to the right of, तो third to the right of one who B faces, तो बी किसको फेस किया? के को, मतलब के के थर्ड राइट में, ठीक है। तो के के थर्ड राइट में आते हैं सबसे पहले, तो के के थर्ड राइट में कौन है? देखिए फर्स्ट राइट में डी, सेकंड में डब्ल्यू और उसके बाद जी। अब आ गए हम जी तक, ठीक है, अब कहाँ आ गए हम? जी तक। उसके बाद क्या लिखा है देखिए, who sit second to the left of, तो उसका सेकंड लेफ्ट, तो जी के सेकंड लेफ्ट में चले जाते हैं, तो जी के सेकंड लेफ्ट में कौन आ गया? डी, ठीक है। तो देखिए बी को फेस किया था के, के के थर्ड राइट में है जी और जी के सेकंड लेफ्ट में कौन है? डी, और यही हमको पूछा गया है, तो आंसर जो होगा हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन सी। फिर से देख लीजिए, who sit second to the left of third to the right of the one who B faces. B G, B जो है वो किसको फेस किया है? तो बी फेस किया है के को, के के थर्ड राइट जाना है और उसके बाद सेकंड लेफ्ट आ जाना है, ठीक है। तो वो कौन है? तो वो है डी। चले, how many person sits between B and who faces G. B और जी जो फेस किया है, जी जिस uh, जो जी को फेस किया है, तो ये है बी, ठीक है, और जी को जो कौन फेस किया सी, तो इनके बीच में कितने लोग हैं, दो लोग हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या जाएगा, टू। एंड लास्ट है who sits second to the left of J, J के सेकंड लेफ्ट में कौन है, तो जे के सेकंड लेफ्ट में कौन है भाई, ये है जे, तो जे के फर्स्ट लेफ्ट में ओ, सेकंड लेफ्ट में है एम, तो जे के सेकंड लेफ्ट में यहाँ पर कौन है, तो वो है एम, ऑप्शन बी। तो होप सो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया हो। इसी तरीके के क्वेश्चंस हमको प्रैक्टिस करना है। अगर आपका बेसिक कंप्लीट हो चुका है, इजी क्वेश्चंस, इजी लेवल के क्वेश्चंस आपने सॉल्व कर लिया है, तो आप अब इसी लेवल के क्वेश्चंस सॉल्व कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही डिफरेंट क्वेश्चन के साथ। Thanks for watching.